Hello students, this is the second part of the lesson So What Are You Anyway by Lawrence Hill. अभी हमने फर्स्ट पार्ट में ये देखा कि एक बच्ची कैरोल जो अकेले एरोप्लेन में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर जा रही होती है, उसके साथ जो एक कपल बैठा होता है जो थोड़ा वाइट कॉम्प्लेक्शन के होते हैं, गोरे लोग होते हैं, तो उसमें उनकी वाइफ जो होती है वो तो थोड़ा सभ्य होती है, बट उनके हस्बैंड जो हैरी हेनरी नॉर्टन वो उसको कुछ पूछना चाहते हैं लेकिन थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं। इस बीच वो थोड़ी देर के लिए सो जाती है। फिर जब उसकी आँखें खुलती हैं तो दोनों हस्बैंड वाइफ को वो कुछ बातें करते हुए सुनती है। फिर भी वो अपनी आँखें बंद रखती है, लेकिन जब वो उसको उठाते हैं तो वो उठ जाती है और आप अपना मील अब खाने के बाद फिर वो उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं अलग अलग तरह का कि उसी रेस से बिलोंग करते हुए, जो उसको कंफ्यूज करता है क्योंकि वो एक छोटी बच्ची होती है। लेकिन ये सारे क्वेश्चन उसको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं और वो अपनी सीट चेंज करना चाहती है, बट स्टीवर्डेस उससे कहती है कि नहीं, अभी आप थोड़ी देर बात कीजिएगा। इसी तरह ये क्वेश्चंस उस बच्ची को बहुत परेशान करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं पैराग्राफ नंबर 53 से। The question baffles her. Baffles means confuse. ये क्वेश्चन उसको कंफ्यूज करता है कि तुम्हारे फादर क्या है। अब ये तो एक बच्चे के लिए बहुत ही अजीब सा क्वेश्चन हो कि फादर क्या है। What is the father? अब उसके फादर क्या हो सकते हैं? He is, he is her dad. He is her dad and every Sunday morning he makes pancakes for the whole family and lets Carol pour hot syrup on them and afterwards he tells her stories. तो ये बच्ची सोचती है कि फादर, इन्होंने ऐसा क्यों पूछा कि तुम्हारे फादर क्या हैं? मेरे फादर तो वो हैं जो हर संडे मॉर्निंग को पैनकेक बनाते हैं और उसके बाद पूरी फैमिली, उसके बाद पूरी फैमिली एक साथ बैठती है और वहाँ पे कैरल गरम गरम हॉट सिरप उस पर डालती है और उसके बाद वो सब बच्चों को कहानी सुनाते हैं। यही तो फादर है। नॉर्टन लीन्स टुवर्ड्स कैरल। अब मिस्टर नॉर्टन थोड़ा सा उसके ओर झुकते हैं। Say you had a colouring book, what colour would you make your dad? फिर वो कहते हैं कि क्या तुम्हारे पास कोई कलर बुक है और अगर है तो उसमें तुम अपने डैड को किस कलर में कलर करोगी? तो वो बच्ची जवाब देती है, I never use just one colour. मैं कभी एक ही कलर नहीं यूज़ करती हूँ। उसका कहने का इंटेंशन था कि मैं बहुत से कलर्स यूज़ करती हूँ। Okay, what colour would you make his face? फिर कहते हैं अच्छा ठीक है, अगर तुम कई कलर यूज़ करती हो तो मुझे बताओ तुम उनके फेस को किस कलर से करोगी? ब्राउन। तो वो बोलती है मैं अपने फादर के फेस को ब्राउन कलर करूँगी। फिर वो पूछते हैं एंड योर मदर, और अपनी मदर को? Carol imagines a blank page. वो थोड़ी देर के लिए बिल्कुल शांत हो जाती है, ब्लैंक हो जाती है। What would she put her in her mother's face? She has to put something in there. She can't leave it blank. I don't know. अब वो सोचती है कि अपनी मदर के फेस में फिर वो क्या डाले, उसे कुछ तो करना होगा क्योंकि वो बिल्कुल ब्लैंक तो छोड़ नहीं सकती है। तो वो जवाब देती है कि नहीं, मुझे नहीं पता।
Sure you do, Mrs Norton says. How would you colour your mother's face? फिर मिसेस नॉर्टन कहती नहीं नहीं, ज़रूर से तुम कुछ ना कुछ ज़रूर कलर करती हो अपनी मदर को। येलो। तो वो जवाब देती है, मैं येलो कलर कर दूँगी अपनी मदर को। Carol sees Mr and Mrs Norton look at each other. Is your mother Chinese? Mrs Norton ask. जैसे ही वो जवाब देती है कि मैं अपनी मदर का फेस येलो कलर करूँगी, तो अचानक से वो देखती है कि मिस्टर और मिसेस नॉर्टन हैरत से एक दूसरे का चेहरा देखते हैं। फिर मिसेस नॉर्टन उससे पूछती है कि क्या तुम्हारी मदर चाइनीज़ है? तो वो जवाब देती है नो, यानी नहीं। फिर वो फिर उससे क्वेश्चन करती है, are you sure you would colour her yellow? क्या तुम्हें बिल्कुल श्योर हो, बिल्कुल कंफर्म हो कि हाँ अपनी मदर का फेस येलो कलर करोगी? तो फिर वो कहती है नो, यानी नहीं, क्योंकि बच्चा, बच्ची खुद ही कंफ्यूज है कि ये लोग मुझसे इस टाइप के क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हैं। What else might you colour her? फिर वो पूछती है ठीक है, इसके अलावा तुम और क्या कलर कर सकते हो? What else? Carol feels ashamed at her stupidity. A tear races down her cheek. Red, she says finally. अब इतने क्वेश्चंस लगातार कलर के बारे में पूछा जा रहा था तो वो बच्ची थोड़ा सा शर्मिंदा हो जाती है कि मैंने कैसे बेवकूफ़ों जैसे जवाब दे दिए। उसकी आंखों से आंसू बहना स्टार्ट हो जाते हैं। फिर वो एकदम फाइनल में उस बोलती है कि ठीक है, रेड, मैं रेड कलर का कर दूंगी। Red? You can't colour a face red. Is your mother white? Is she like me? Her face, is it the same colour as mine? तब मिसेस नॉर्टन कहती है रेड? ऐसा हो ही नहीं सकता, तुम अपनी मदर को रेड फेस कलर कर ही नहीं सकती। क्या तुम्हारी मदर वाइट है? क्या वो मेरी तरह है? क्या उनका चेहरा मेरी तरह है, मेरे कलर जैसा है? तो वो धीरे से कहती है yes. And your father's brown? और क्या तुम्हारे फादर ब्राउन है? यस, वो कहती है हाँ। एंड your father's brown? फिर वो पूछती है क्या तुम्हारे फादर ब्राउन हैं? कैरल नॉड्स, कैरल हाँ में सर हिलाती है। When you say brown, do you mean he is a Negro? वो कहती हैं अगर तुम कह रही हो कि तुम अपने फादर को रेड कलर में, ब्राउन कलर में कलर करोगी, तो क्या तुम्हारे फादर नीग्रो हैं? नीग्रो एक बहुत ही ओल्ड फैशन वर्ड है, बहुत ही एक समझ लीजिए ये एक हिसाब से एक गाली है जो काले लोगों के लिए यूज़ किया जाता था बहुत पहले, अब ये वर्ड नहीं यूज़ होता है। तो वो ये वर्ड यूज़ करती हैं, कहती हैं तो अगर तुम ब्राउन कलर कर रही हो अपने फादर को तो इसका मतलब तुम्हारे फादर नीग्रो हैं। Yes, of course her father is a Negro. If Mrs. Norton wanted to know all along if her dad was a Negro, why didn't she just ask? वो हाँ कर देती है, पर मन में सोचती है कि हाँ उसके मेरे फादर हैं नीग्रो, लेकिन अगर उनको यही क्वेश्चन पूछना था तो उन्होंने इतना घुमा फिरा के क्यों पूछा, उन्हें तो डायरेक्ट पूछना चाहिए था। So you are mixed, Mrs. Norton says. You are a mulatto?
मिसेस नॉर्टन कहती हैं अच्छा तो तुम मिक्स्ड हो, इसका मतलब तुम मलेटो। मलेटो एक बहुत ही बुरा वर्ड है जो उन बच्चों के लिए यूज़ होता है जिनमें से, जिनके पेरेंट्स में से कोई एक काले होते हैं और एक गोरे होते हैं। ये वर्ड बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना चाहिए, इस पर गवर्नमेंट ने वैसे भी इसको मना कर दिया है, लेकिन क्योंकि ये स्टोरी 1970 की है तो उस टाइम पे जो, जो भी हुआ या जो भी इंसिडेंट है उस हिसाब से इन्होंने, हो सकता है इनका इमेजिनेशन हो या जो इनके साथ राइटर ने फील किया हो वो उसने कहा है। तो यहाँ पे मिसेस नॉर्टन कहती हैं अच्छा तो तुम मिक्स्ड हो, तुम मलेटो हो। कैरल्स लिप क्वीवर्स, कैरल्स का लिप धीरे से हिलता है लेकिन वो बहुत सैड रहती है। What is a mulatto, why do they keep asking her what she is, she isn't anything. वो हैरत से सोचती है कि मलेटो है क्या, ये बार बार मुझसे ऐसा क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हैं, क्या मैं कुछ भी नहीं हूँ। So is that it, you are a mulatto, you know what a mulatto is don't you, haven't your parents taught you that word. फिर वो हैरत से कहती हैं अच्छा तो तुम मलेटो हो, क्या तुम्हें नहीं मालूम what is mulatto, mulatto क्या होता है, क्या तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें नहीं बताया कि मलेटो क्या होता है। Approaching with the cart of juice, the stewardess looks up and smiles at Carol. That gives her a rush of courage. अब इधर स्टीवर्डेस एयर होस्टेस जूस का कार्ट लेके धीरे धीरे आगे बढ़ी होती है, जब इनके पास पहुंचती है तो कैरल को देख के स्माइल करती है, क्योंकि वो कैरल को थोड़ा सा पहचान चुकी होती है कि हाँ ये बच्ची मेरे पास आई थी। That gives her a rush of courage, जिससे उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथ मिलता है। Leave me alone, she screams at Mrs Norton. जब उसको थोड़ा सा करेज मिलता है कि हाँ चलो मुझे कोई अपनापन महसूस हुआ, हाँ कोई लगा मेरे सामने अब कोई अपना खड़ा है, तो हिम्मत करके वो बहुत तेज़ चिल्लाती है मिसेस नॉर्टन पे और कहती है प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दीजिए। पैसेंजर्स स्टेयर, पैसेंजर्स पलट के देखने लगते हैं हैरत से कि ये क्या हो रहा है। The stewardess spills a drink, stewardess के हाथ से थोड़ा सा ड्रिंक स्पिल भी हो जाता है। Mrs Norton sits back hard in her seat, her hands raised, fingers spread. Carol sees people watching. अब मिसेस नॉर्टन अपनी सीट पे बिल्कुल फर्म होकर बैठ जाती हैं, उनके हाथ थोड़े से ऊपर होते हैं, फिंगर फैली होती हैं और कैरल देखती है कि सारे लोग उन, उनको ही देख रहे हैं। Why do you keep asking me if my dad is Negro? Yes, he is Negro. Okay, okay, Negro, Negro, Negro. वो गुस्से में चिल्लाती है कि आप मुझसे बार बार ये ऐसा क्यों पूछ रहे हैं कि मेरे फादर नीग्रो हैं? हाँ वो नीग्रो हैं, वो नीग्रो ही हैं। Calm down, Mrs Norton says reaching over. Mrs Norton धीरे से उठते उससे कहती प्लीज़ काम डाउन, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। Don't touch her, the stewardess says. तो एयर होस्टेस उनसे कहती है कि प्लीज़ आप उसको छुइए मत। Who are these people? Someone says from across the aisle. Imagine talking to a child like that and in 1970. फिर उसी, उन्हीं पैसेंजर्स में से कोई कहता है कि अरे इस तरह के लोग, इस तरह के लोग कौन हैं, वो भी एक बच्चे से इस तरह से बात कर रहे हैं, वो भी 1970 में, जब ये सब चीज़ें बिल्कुल कोई मायने नहीं रखती हैं।
One woman sitting in front of Carol stands up and turns around. Would you like to come and sit with me little girl? एक औरत जो कैरल के आगे बैठी थी वो मुड़ती है और कैरल से कहती हैं कि क्या बेटा तुम मेरे साथ बैठना पसंद करोगी? No, Carol shouts, I don't like all these questions. She keeps asking me how I would colour my parents in a colouring book. Why do you keep asking me that? Carol जवाब देती कि नहीं, मुझे आपके पास नहीं बैठना है, इसी तरह के क्वेश्चंस मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है। ये औरत लगातार मुझसे ये पूछ रही है कि तुम एक कलरिंग बुक में अपने पेरेंट्स को कैसा कलर करोगी, ये मुझसे इस तरह के क्वेश्चन क्यों पूछ रही है। Mrs Norton pleads with Carol to stop. अब मिसेस नॉर्टन को अपनी बेइज्जती का एहसास होता है कि लोग सब लोग हम लोग को इतनी हैरत से देख रहे हैं, तो वो धीरे से रिक्वेस्ट करती है प्लीज़ चुप हो जाओ, कैरल से कहती हैं, पर वो चुप नहीं होती है। How would you like it if that happen to you, Carol says. Carol कहती है ठीक है, आपको कैसा लगता अगर सेम यही चीज़ आपके साथ की जाती तो? So what are you anyway, what are your parents, how would you colour them? Well I don't care, I don't even care. गुस्से में वो जवाब देती है कि कोई बात नहीं, मैं जो भी हूँ जैसे भी हूँ आपको इससे क्या फ़र्क पड़ता है, मैं अपने पेरेंट्स को चाहे जैसा कलर करूँ, मुझे किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब वो गुस्से में जो उसके मुंह में आता है वो बकना स्टार्ट कर देती है। How would you like to come and sit with me? The stewardess says smiling, I will make you a special drink. Have you ever had a Shirley Temple? अब स्टीवर्डेस कहती है ठीक है कोई बात नहीं बेटा, क्या आप मेरे साथ बैठना चाहेंगी, मैं आपके लिए बहुत एक स्पेशल ड्रिंक बनाऊंगी जिसका नाम है Shirley Temple. Carol nods enthusiastically. Carol कहती है ठीक है, मतलब अपना सर हाँ में हिलाती है और अपनी परमिशन देती है कि हाँ वो स्टीवर्डेस के साथ बैठेगी। Already she feels better. अब उसे थोड़ा बेटर महसूस होता है। Clutching Amy she passes by the Nortons who swing their legs to let her out. अब अपनी डॉल जिसका नाम एमी था उसको पकड़ते हुए ये नॉर्टन्स मिस्टर और मिसेस नॉर्टन के सामने से गुजरती है जो अपना पैर मोड़ चुके होते हैं ताकि वो बाहर निकल जाए। My God, Carol hears Mrs Norton tell her husband, talk about sensitive. Mister Carol सुनती है कि मिसेस नॉर्टन अपने हस्बैंड से कहती हैं माय गॉड, इस तरह की सेंसिटिव बातें मत किया करो।